सभी विद्यार्थियों को राम राम, मैं हूं पीके वैद्य। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। महामैराथन सीरीज का ये छठवां वीडियो होगा। अभी तक हमने पांच वीडियोज को आप लोगों को करा दिया है और पांच वीडियो में हमने आपको 336 तक के प्रश्नों को सॉल्व करा दिया है। सुबह भी एक वीडियो कराया हूं, तो उसको अगर आप लोगों ने नहीं देखा है या पहले की वीडियोज को आप लोगों ने नहीं देखा है तो सभी लोग पहले की वीडियो को देख लेंगे। और उधर हमने जो है 35 टेस्ट पेपर आप लोगों को 1 से 35 तक के टेस्ट पेपर को भी सॉल्व कराया है। तो जो विद्यार्थी टेस्ट पेपर को नहीं सॉल्व किए हैं वो टेस्ट पेपर को भी सॉल्व कर लेंगे। और जो ये महामैराथन सीरीज चल रही है ये वनडे एग्जाम्स के लिए ऑल इंडिया के सारे प्रश्नों को हमने सेलेक्ट के निकाला है जो सारे परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो सभी लोगों को ये प्रश्न जरूर तैयार करना चाहिए। और जो विद्यार्थी हमारे साथ नए जुड़ रहे हैं, इस वीडियो के साथ जुड़ रहे हैं, उन लोगों से निवेदन है कि आप लोग गुरुदक्षिणा स्वरूप जो है एक लाइक और एक सब्सक्राइब हमें ज़रूर देंगे। अगर आप अपने जीवन में कुछ किसी से लेते हैं तो अगर उसके बदले में कुछ देते हैं तभी आपका जो है कल्याण होता है। और जब आप पढ़ाई कर रहे हैं तो पढ़ाई का मतलब ये होता है कि जिस गुरु से आप पढ़ रहे हैं उससे कुछ सीख रहे हैं, जान रहे हैं, तो उसको गुरुदक्षिणा स्वरूप कुछ ना कुछ देना चाहिए। तो आपसे हम पैसा नहीं मांगते, बल्कि आप लोगों से जो है हम लाइक और सब्सक्राइब मांगते हैं। तो आप लोग जो है लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर देंगे। तो आइए देर ना करते हुए आज का वीडियो का सिलसिला शुरू कर दिया है कि मानव में डायाफ्राम का उपयोग निम्नलिखित में से किस काम के लिए किया जाता है। तो इसका सी विकल्प सही होगा, श्वसन क्रिया के लिए। प्रश्न नंबर 338 देखेंगे, वायु में ध्वनि का वेग है। 338 नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प होगा? डी विकल्प होगा, तापमान के घटने से घटता है। जो है वायु में ध्वनि का वेग क्या हो जाता है? तापमान के घटने से जो है घटता है। प्रश्न नंबर तीन सौ उनतालीस, निम्नलिखित में से कौन सी गैस उच्चतम ऊष्मीय मान रखती है? निम्नलिखित में से कौन सी गैस उच्चतम ऊष्मीय मान रखती है? कौन सा विकल्प सही होगा? सभी लोग देखें विद्यार्थी, तो इस प्रश्न का आपका बी विकल्प सही होगा, भाप अंगार गैस जो है उच्च ऊष्मीय मान रखती है, टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर 340 देखेंगे, इसमें दिया है एक्यूपंचर क्या है? एक्यूपंचर क्या है? 340 नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा? तो 340 नंबर प्रश्न का आपका विकल्प सी सही होगा। सुइयों के माध्यम से उपचार की विधि को क्या कहते हैं भैया? एक्यूपंचर कहते हैं। सुइयों के माध्यम से उपचार की विधि को क्या कहते हैं भैया? एक्यूपंचर कहते हैं, टिक कर लीजिए। प्रश्न नंबर तीन सौ इकतालीस देखेंगे, मनुष्य के शरीर में कुल कितनी हड्डियाँ होती हैं? मनुष्य के शरीर में कुल कितनी हड्डियाँ होती हैं? इसका विकल्प दिया है एक सौ, दो सौ बारह, दो सौ छः, तीन सौ आठ, दो सौ। तो कौन सा विकल्प सही होगा? तीन सौ इकतालीस, तीन सौ इकतालीस नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प होगा? बी विकल्प होगा, दो सौ छः हड्डियाँ होती हैं। चालीस देखेंगे, इसमें दिया है कि निम्न में से कौन ऊर्जा प्रदान नहीं करता, तो इसका बी विकल्प होगा विटामिन। प्रश्न नंबर तीन सौ तिरालीस देखेंगे, स्लेग नाम किसे दिया जाता है? स्लेग नाम किसे दिया जाता है? तो तीन सौ तिरालीस नंबर प्रश्न का आपका कौन सा होगा? डी विकल्प होगा, गलित सिलिकेट को। तीन सौ चौवालीस नंबर देखेंगे, इसमें दिया है कि पायरोमीटर से मापा जाता है। तीन सौ चौवालीस पायरोमीटर से नापा जाता है। भैया बताने तीन सौ चौवालीस का ये विकल्प होगा दूरी का उच्च ताप जो है मापा जाता है। 345 नंबर प्रश्न देखेंगे, कच्ची चीनी को रंगहीन करने हेतु तो जिस चारकोल का प्रयोग किया जाता हुआ है। 345 नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा बताने कोशिश करें। डी विकल्प होगा, इसे एनिमल चारकोल बोला जाता है। सभी विद्यार्थी इसे टिक करें। 346 नंबर प्रश्न में कौन सा विकल्प सही होगा? किसके टेप रिकॉर्डर की टेप लोपित रहती है? 346 नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा? तो 346 का सी विकल्प होगा, फेरोमैग्नेटिक चूर्ण का जो है होगा विकल्प इसका सही होगा। प्रश्न नंबर तीन सौ सैंतालीस, जब इनो का लवण जल में डाला जाता है तो बुलबुले बनते हैं, इसका कारण है। जो इनो पीते हैं आप लोग, उसका जब लवण जो है पानी में डालते हैं तो बुलबुला जो बनता है उसका क्या कारण होता है? तो 343 नंबर प्रश्न का सी विकल्प सही होगा, C O two carbon dioxide जो है उसमें गैस निकलती है, इसीलिए जो है बुलबुले बनते हैं। प्रश्न नंबर 348, क्रेब्स चक्र कहाँ संपन्न होता है? क्रेब्स चक्र कहाँ संपन्न होता है बताने की कोशिश करें। 348 नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा सभी लोग बतावें। तो 348 का आपका तीन सौ अड़तालीस का आपका सी विकल्प होगा माइटोकॉन्ड्रिया में। कहाँ भैया? माइटोकॉन्ड्रिया में। तीन सौ उनचास प्रकाश संश्लेषण एवं श्वसन दोनों के लिए आवश्यक है। प्रकाश संश्लेषण एवं श्वसन दोनों के लिए आवश्यक है। तो कौन चीज़ें ऐसा आवश्यक होती हैं बताने की कोशिश करें विद्यार्थी।
इसका डी विकल्प सही होगा, साइटोक्रोम बोला जाता है, साइटोक्रोम बोला जाता है। टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर 350, इसमें दिया है कि परितंत्र इकोसिस्टम में ऊर्जा का स्रोत है। 350 परितंत्र इकोसिस्टम में ऊर्जा का स्रोत है। 350 नंबर प्रश्न का आपका विकल्प सी सही होगा, सौर ऊर्जा। क्या होता भैया? सौर ऊर्जा। तीन सौ इक्यावन, लाल मिट्टी का रंग लाल होता है क्योंकि इसमें पाया जाता है। तीन सौ इक्यावन का सी विकल्प होगा लोहा। क्या पाया जाता भैया? लोहा, एफी पाया जाता है। तीन सौ बावन, इसमें दिया है कि निम्नलिखित में से किस विटामिन को टेकोफेरॉल के नाम से जाना जाता है। तीन सौ बावन नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा, बताने की कोशिश करें। तीन सौ बावन, इसका आपका सी होगा विटामिन ई। विटामिन ई को टेकोफेरॉल के नाम से जानते हैं। तीन सौ तिरपन देखेंगे, निम्नलिखित में बेकिंग सोडा कौन है? निम्नलिखित में बेकिंग सोडा कौन है? तीन सौ तिरपन, इसका बी विकल्प होगा सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट को बेकिंग सोडा बोला जाता है। तीन सौ चौवन, हीलियम की खोज किसने किया? हीलियम की खोज किसने किया? तीन सौ चौवन नंबर प्रश्न का बी विकल्प होगा, इसे टिक कर लेंगे। लोकियर ने जो है हीलियम की खोज किया था। प्रश्न नंबर तीन सौ पचपनवा देखेंगे, निम्नलिखित में सैरेड लेड है। सैरेड लेड कौन सा है भैया? तीन सौ पचपन नंबर प्रश्न का आपका विकल्प सही होगा सी। सी विकल्प P B three O four जो है इसी को बोला जाता है। तीन सौ छप्पन नंबर प्रश्न, पिच ब्लेंड अयस्क है। पिच ब्लेंड लेस अयस्क कौन सा है? तीन सौ छप्पन। तीन सौ छप्पन का सी होगा रेडियम का। तीन सौ सत्तावन नंबर प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन जीवन को नष्ट कर देता है लेकिन भवनों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता? तीन सौ सत्तावन नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प होगा आप बताने की कोशिश करें। ये विकल्प होगा न्यूट न्यूट्रॉन बम जो है ये होता है। प्रश्न नंबर तीन सौ अट्ठावन देखेंगे, एक प्रोटॉन को दूसरे प्रोटॉन के पास लाने से वैद्युतिक स्थिति ऊर्जा क्या होगी? तो तीन सौ अट्ठावन नंबर प्रश्न का आपका ये विकल्प होगा अपरिवर्तित रहती है। क्या होती है भैया? अपरिवर्तित रहती है। इसे टिक कर लीजिए। रमन को किस विशिष्ट अध्ययन के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? कौन सा विकल्प सही होगा आप बताएं। सी होगा प्रकाश का विकिरण। प्रकाश के विकिरण के लिए इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया। तीन सौ साठ सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? तीन सौ साठ का बी विकल्प सही होगा, मर्क्यूरिक सल्फाइड जो है सिंदूर का रासायनिक नाम है। तीन सौ इकसठ विटामिन के का कार्य है। तीन सौ इकसठ नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प होगा? बी विकल्प। रक्त को थक्का जमता है, रक्त का थक्का जमाने का काम क्या करता है? विटामिन के करता है। प्रश्न नंबर तीन सौ बासठ, निम्नलिखित में कौन सा वायरस द्वारा नहीं होता? तीन सौ बासठ नंबर प्रश्न का आपका डी विकल्प होगा एथलीट फुट। प्रश्न तीन सौ तिरसठ, विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग होता है? तीन सौ तिरसठ नंबर प्रश्न का आपका सी विकल्प होगा वेरी वेरी। तीन सौ चौंसठ नंबर प्रश्न, तिल्ली को कहते हैं। तीन सौ चौंसठ, तीन सौ चौंसठ नंबर प्रश्न का कौन सा होगा? बी विकल्प रक्त बैंक कहते हैं। तीन सौ पैंसठ देखेंगे, कवक और शैवाल के परस्पर संबंध से एक नया पादप वर्ग बनता है। तीन सौ पैंसठ का सी विकल्प सही होगा, लाइकेन बनता है। तीन सौ छाछठ देखिए विद्यार्थी, कौन सा ग्रह सर्वाधिक गैसों से घिरा है? तीन सौ छाछठ का कौन सा विकल्प सही होगा? तो इसका आपका सी विकल्प सही होगा, यूरेनस बोला जाता है। तीन सौ सड़सठ, श्वेत प्रकाश को प्रिज्म से होकर गुजरने पर प्रिज्म के आधार की ओर कौन सा रंग प्राप्त होता है? इसका भी सी विकल्प होगा, बैंगनी प्राप्त होता है। प्रश्न नंबर तीन सौ अड़सठ, हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है जो उत्पन्न करता है। हीमोफीलिया अनुवांशिक रोग है जो उत्पन्न करता है। तीन सौ अड़सठ कौन सा विकल्प सही होगा? सी विकल्प सही होगा। इसे बताने की चेष्टा करें। रक्त स्पंदन का न होने से।
प्रश्न नंबर तीन सौ उनहत्तर, इसका कौन सा विकल्प सही होगा बताएं विद्यार्थी। इसमें दिया है कि विद्युत तीव्रता का मात्रक क्या है, तो न्यूटन और कूलाम जो है विद्युत तीव्रता का मात्रक होता। तीन सौ सत्तर प्रोटीन को निम्न में से कौन सा एंजाइम पचाता है? तीन सौ सत्तर नंबर का कौन होगा भैया? बी विकल्प होगा ट्रिप्सिन। तीन सौ इकहत्तर नंबर प्रश्न देखेंगे, किस विधि से पृथ्वी की वायु का परिकलन करते हैं? तीन सौ इकहत्तर, तीन सौ इकहत्तर का ये विकल्प होगा यूरेनियम डेटिंग की विधि से। तीन सौ बहत्तर नंबर प्रश्न देखेंगे, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? कौन है भैया? तीन सौ बहत्तर का सी होगा जे जे थॉम्सन साहब ने। तीन सौ तिहत्तर हरे फलों को कृत्रिम तरीके से पकाने के लिए कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तीन सौ तिहत्तर बी विकल्प होगा इथिलीन बोला जाता है। तीन सौ चौहत्तर देखेंगे, रेटिनॉल निम्न में से किस विटामिन का रासायनिक नाम है? रेटिनॉल निम्न में से किस विटामिन का नाम है? तीन सौ चौहत्तर का डी होगा विटामिन ए। तीन सौ पचहत्तर धान का खैरा रोग किसकी कमी से होता है? तीन सौ पचहत्तर का कौन सा विकल्प होगा? इसका डी विकल्प होगा यानी जिंक होता है, जिंक की कमी से खैरा रोग होता है। तीन सौ छिहत्तर देखेंगे, निम्नलिखित में से सबसे अधिक वृद्धि दर किस पादप की होती है? तीन सौ छिहत्तर का बी विकल्प होगा बांस की होती है। तीन सौ सतहत्तर देखेंगे, ताप बढ़ने पर अर्धचालकों की चाल पर क्या प्रभाव पड़ता है? ताप बढ़ने पर अर्धचालकों के प्रभाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तीन सौ सतहत्तर का ये होगा बढ़ जाती है, यही हो जाता है और कोई नहीं बात बढ़ती है, बढ़ जाता है। प्रश्न नंबर तीन सौ अठहत्तर, प्रयोगशाला में जीन का संश्लेषण सबसे पहले किसने किया था? तीन सौ अठहत्तर का सी होगा डॉक्टर हरगोविंद सिंह खुराना साहब ने जीन का संश्लेषण किया था। प्रश्न नंबर सौ उन्यासी देखेंगे, गुलाबी क्रांति का संबंध किससे है? किससे है भैया बतावें। तीन सौ उन्यासी का ये होगा झींगा उत्पादन से है। प्रश्न नंबर तीन सौ अस्सी देखेंगे, इसमें क्या बातें कही गई हैं, तो इसमें दिया है कि मेरी कल्चर में किसका उत्पादन किया जाता है। तीन सौ अस्सी नंबर प्रश्न का आपका कौन होगा? बी विकल्प होगा समुद्री जीव का। तीन सौ इक्यासी देखेंगे, इसमें दिया है निम्न में से कौन सा ग्रह सबसे अधिक गैसों से घिरा है। तीन सौ इक्यासी नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प होगा? इसका सी विकल्प होगा यूरेनस बोला जाता। तीन सौ बयासी टार्च में सेलों को किस समूह में रखा जाता है? तीन सौ बयासी का बी विकल्प होगा श्रेणी क्रम समूह में रखा जाता, श्रेणी क्रम समूह में रखा जाता।
तीन सौ तिरासी देखेंगे, टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? तीन सौ तिरासी कौन सा होगा भैया? तीन सौ तिरासी का इसका आपका डी विकल्प होगा मूंगफली। तीन सौ चौरासी का क्या होगा भैया बतावें? सीनेबार किसका खनिज है? तीन सौ चौरासी डी विकल्प होगा, पारा का खनिज है। ऐसी देखेंगे इसमें दिया है कि डायनेमो किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो इसको बतावें। तीन सौ पचासी का क्या होगा? इसका आपका डी विकल्प सही होगा, विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर कार्य करता है। तीन सौ छियासी देखेंगे, प्रोटीन को निम्न में से कौन सा एंजाइम पचाता है? तीन सौ छियासी, छियासी का आपका बी विकल्प सही होगा, ट्रिप्सिन पचाता है। तीन सौ सतासी देखेंगे, तीन सौ सतासी की क्या बातें बताई गई हैं, तो इसमें दिया है कि बादलों पर किस रसायन का छिड़काव कर कृत्रिम वर्षा कराई जाती है। तीन सौ सतासी सी विकल्प सही होगा, सिल्वर आयोडाइड जो है इसका विकल्प होगा। तीन सौ अट्ठासी देखेंगे, निम्न में से सबसे कठोर है। तीन सौ अट्ठासी, तीन सौ अट्ठासी का सी होगा, हीरा सबसे कठोर है। तीन सौ नवासी देखेंगे, इसमें दिया पत्तियों में खाद में बना खाद्य पौधों को विभिन्न अंगों में किसके द्वारा पहुंचता है। तीन सौ नवासी का आपका कौन होगा? आपका डी विकल्प सही होगा, फ्लोएम के द्वारा पहुंचता है। तीन सौ नब्बे देखेंगे, प्रकाश संश्लेषण किस प्रकार के प्रकाश में सबसे अधिक होता है? तीन सौ नब्बे नंबर प्रश्न का बी विकल्प होगा, लाल। नब्बे देखेंगे, इसमें दिया है कि प्रोटीन के विघटन द्वारा निर्माण होता है। तीन सौ इक्यानबे प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा बतावें? डी विकल्प होगा, अमीनो अम्ल। तीन सौ बानबे सोयाबीन में प्रोटीन की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? सी विकल्प होगा, चालीस प्रतिशत होती है। तीन सौ तिरानबे देखेंगे, शुष्क वातावरण में उगने वाले पौधों को क्या कहते हैं? शुष्क वातावरण में उगने वाले पौधों को इसको जीरोफाइट्स कहते हैं। तीन सौ चौरानबे दिया है, सोल्डर किसका मिश्र धातु है? तीन सौ चौरानबे का सी विकल्प होगा, टिन एवं सीसा का भी जो है मिश्र धातु होता है सोल्डर। तीन सौ पंचानबे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में बाहर निकलता है, क्या निकलता है? तीन सौ पंचानबे का बी विकल्प सही होगा, ऑक्सीजन निकलता है। तीन सौ छियानबे देखेंगे, आंसुओं में कौन सा पदार्थ घुला रहता है? तीन सौ छियानबे, तीन सौ छियानबे का आपका बी विकल्प होगा, क्या होगा भैया? बी विकल्प लाइसोजाइम्स बोला जाता है। तीन सौ छियानबे का बी विकल्प होगा। तीन सौ सत्तानबे रेफ्रिजरेटर में ताप का नियंत्रण कौन करता है? तीन सौ सत्तानबे का डी विकल्प होगा, इसे फ्रियान कहा जाता है। तीन सौ अट्ठानबे बताएंगे, तीन सौ अट्ठानबे में दिया है कि रासायनिक प्रयोग में उपयोग होने वाला लिटमस कागज किससे बनाया जाता है? तीन सौ अट्ठानबे इसका आपका बी विकल्प होगा लाइकेंस। तीन सौ निन्यानवे देखेंगे, ऑपरेशन थिएटर में किसी रोगी को बेहोश करने के लिए निश्चेतक के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? तीन सौ निन्यानवे का आपका सी विकल्प सही होगा। क्या होगा भैया? इसका सी विकल्प सही होगा, नाइट्रस ऑक्साइड का इस्तेमाल किया जाता है। तीन सौ निन्यानवे के बाद चार सौ आएगा। चार सौ एक प्रश्न में दिया हुआ है कि प्रोटीन संश्लेषण में कितने अमीनो अम्ल की आवश्यकता पड़ती है। प्रश्न नंबर चार सौ में देखेंगे, इसमें दिया हुआ विकल्प ये सही होगा। बीस तीन सौ चार सौ एक देखेंगे, गेहूं में खाया जाने वाला भाग है। चार सौ एक का डी विकल्प होगा, भ्रूणपोष बोला जाता है। तो इस तरह से विद्यार्थी हमने इस वीडियो में 401 नंबर तक प्रश्नों को करा दिया हूँ और महामैराथन सीरीज में हमने सात सौ तिरालीस प्रश्नों को समायोजित किया है। तो सभी लोग जो है पुराने वीडियो को देखें और जो लोग नए जुड़ रहे हैं चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी के लिए इसी तरह का मैं वीडियो लगातार लाता रहूँगा। धन्यवाद।